नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि आज दिनांक 19 पाँच 2021 को Himachal Pradesh administrative services services combined competitive examination 2020 की नोटिफिकेशन आ गई है। जो भी कैंडिडेट इसको भरने के इच्छुक है वो हिमाचल प्रदेश की official website H P P S C dot H P dot gov dot in H P P S C पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। हम इसके बारे में सारा कुछ बातचीत करेंगे कि कैसे अप्लाई करनी है। इससे पहले कुछ एक इंपॉर्टेंट जो इंस्ट्रक्शन दी हुई है वो उन इंस्ट्रक्शन को आपने ध्यान ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, एडवर्टाइजमेंट एडवर्टाइजमेंट जो निका, निकाली हुई है इसमें ये बात बोली हुई है कि जो आपका मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट है उसको आपको अपलोड करना पड़ेगा, वो एज एज प्रूफ के आधार पर होगा। साथ में द बेनिफिट ऑफ रिजर्वेशन जो मिलेगा वो जो हिमाचल के बोनाफाइड बोनाफाइडी है या जो हिमाचली है उन्हीं को मिलेगा। ये जो रिजर्वेशन की बात करते हैं S C S T O B C, अगर वो हिमाचली है तभी उनका ये कोटा आ, काम करेगा, अदरवाइज़ उन्हें जनरल कैटेगरी में माना जाएगा। जो इंस्ट्रक्शन फोर है उसमें ऐसी बात बोली हुई है। नेक्स्ट वन इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है, आपको जो इंस्ट्रक्शन सिक्स में ये बोला हुआ है, जो इंस्ट्रक्शन सिक्स दी हुई है कि जो पोस्टें हैं वो इंक्रीज़ और डिक्रीज़ हो सक हो सकती है। ये डिपेंड करेगा जो H P P S C है उस उसके ऊपर ये डिपेंड करेगा, वो बढ़ा भी सकता है, इसको कम भी कर सकता है। साथ में जो एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट है एच पी एस के हैं, मीन्स हिमाचल प्रदेश के हैं, या जो एच पी पुलिस सर्विसेज जो होती है उस से वो एक्स सर्विस मैन का कोटा ले रहे हैं, या सेंटर का जो आर्म फोर्स है उसका कोटा ले रहे हैं, तो उन्हें जो कोटा दिया जाएगा, जो एक रूल बना हुआ है Himachal Pradesh public service commission का 1974 का, उसके अंडर ये उन्हें कोटा दिया जाएगा। इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है दोस्त, नहीं आपने पढ़ना दोस्तों। यहाँ पर एक ध्यान, मतलब एक बात ध्यान में रखनी है कि अगर आपके पास कोई कोटा है एक्स सर्विसमैन का तो उसे आपको अपलोड करना पड़ेगा जब आप फॉर्म भरते हैं। नेक्स्ट वन इंपॉर्टेंट चीज़ जो इंस्ट्रक्शन दी हुई है कि एग्जामिनेशन फ़ीस जब एक बार आप आ, की हो जाती है तो ये नॉट बी रिफंडेड, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आपके बीच जो टेंथ वाली इंस्ट्रक्शन दी हुई है आपके बीच और साथ में जो HPSSC जो जो है हमारा जो बोर्ड है जो इस एग्ज़ाम को लेता है, तो उनके बीच डिस्प्यूट होता है, तो इस डिस्प्यूट का जो निवारण होगा वो निवारण जो है शिमला हाई कोर्ट में होगा। नेक्स्ट वन इंपॉर्टेंट जो चीज़ है, अगर आ, आप इसके लिए एलिजिबल है और अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको मैंने पीछे बता दिया कि जब जो कैंडिडेट अगर ग्रेजुएशन कर चुके हैं, ग्रेजुएशन कर ली है उन्होंने, तो इस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको करना क्या पड़ेगा, ये साइट पर जाना पड़ेगा। अगर आपके पास पहले से यूज़र आईडी है तो उसको भी न्यू मतलब दोबारा से उसको रिन्यू करना पड़ेगा, क्योंकि जो Himachal Pradesh public service commission है उसने इंस्ट्रक्शन दी थी कि जो भी कैंडिडेट है उन्हें क्या करना पड़ेगा, अपनी जो आ, क्या बोलते हैं यूज़र आईडी है उसको रिन्यू करना पड़ेगा। तो उसको कर सकते हैं, अगर नहीं तो आप नई आईडी बनाकर उस आईडी से इस एग्ज़ाम को भर सकते हैं। ये एच जो हम आप HPPSC की साइट पर जाते हैं तो उस जगह पर आप अकाउंट क्रिएट करके उसमें सारे जो है <clears throat> डॉक्यूमेंट अपलोड करके जो प्रीव्यू आता है उसमें सारा कुछ देखकर अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वन जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जब आप ये सारा कुछ कर लेते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि प्रीव्यू ज़रूर देखें, उसके बाद ही क्या करना है, आपको फीस फ़ी समेत मतलब फ़ी को डिपॉजिट करवाना है और आप आपकी जो फॉर्म है वो फिलअप हो गई। <clears throat> नेक्स्ट वन जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि इस बार जो पोस्टें हैं वो कितनी है, तो आपको क्या-क्या इससे पोस्टों से पहले क्या-क्या डॉक्यूमेंट अप अपलोड करने हैं, तो दोस्तों मैं बता देता हूं आपको कि जो दसवीं का सर्टिफिकेट है वो बैचलर डिग्री है आपके पास, वो कोई कैटेगरी का सर्टिफिकेट है उसको आपको अपलोड करना है। और अगर आप ई डब्ल्यू एस की कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको या ई डब्ल्यू एस का जो सर्टिफिकेट है उसको अपलोड करना है, या फिर उसकी जगह बी पी एल का सर्टिफिकेट जो है उसको अपलोड करना है। पर ध्यान रखना है ये वीडियो से मीन्स बना होना चाहिए। और जो एस सी एस टी या ओ बी सी जो सर्टिफिकेट है वो जो हमारा एस डी एम साहब होते हैं उन उन उनसे ये मतलब उन उन, उ, उनके वहाँ पर साइन होने चाहिए वो, और उन उसको मान्यता दी जाएगी। अब आगे बात करते हैं कि इस बार जो पोस्टें हैं वो कितनी है और आप आपको कहाँ कहाँ अप्लाई करना है। तो ये जो पोस्टें हैं, जो पो, पोस्टों की बात करेंगे तो।
एक मिनट रुकिए दोस्तों, ये जो पोस्टें हैं तो पोस्टों की जो इस बार संख्या है वो आप देख सकते हैं दोस्तों कि जो नेम ऑफ डिपार्टमेंट है पर्सनल डिपार्टमेंट है और नेम ऑफ post जो है एचपी एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज है और नंबर ऑफ post जो है एट देखने को मिलती है और कैटेगरी वाइज इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन किया है वो है अनरिजर्व में आपको चार देखने को मिलती है और अनरिजर्व्ड हियरिंग इम्पेयर्ड जो पर्सन है उसके लिए एक post है, unreserved ex serviceman of HP जो है उसके लिए एक post है और जो schedule caste of Himachal Pradesh है उसके लिए एक post है और जो ओबीसी है हिमाचल प्रदेश का उसके लिए एक सीट है। और इसकी जो सैलरी देख सकते हैं आप, सैलरी रहेगी यहाँ पर पंद्रह हज़ार छः सौ से लेकर उनतालीस हज़ार उनतालीस हज़ार एक सौ और उसके बाद आपका जो जीपी है वो आप देख सकते हैं। नेक्स्ट वन जो सेकंड जो हमारा डिपार्टमेंट का नाम है food civil supply and consumer affair जो डिपार्टमेंट है उसमें कौन सी post है, इस बार डिस्ट्रिक्ट कंट्रोलर की post है और ये जो post है एक ही है दोस्तों। नेक्स्ट वन जो आ, ये भी है अनरिजर्व में, ये post अनरिजर्व में देखने को मिलेगी और इसकी सैलरी जो है आप देख सकते हैं इसकी सैलरी कितनी है। नेक्स्ट वन जो post है आपको होम जो हमारी होम डिपार्टमेंट है उसमें देखने को मिलती है और ये कहाँ मतलब होम डिपार्टमेंट के बाद post का नाम क्या है, हिमाचल प्रदेश पुलिस सर्विसेज बोलने का मतलब डीएसपी जा सकते हैं। तो इस बार जो डीएसपी की जो post पोस्टें हैं वो चार है और इसमें आपको देखने को मिलता है अनरिजर्व में दो पोस्टें हैं, unreserved ex serviceman of HP one post है और जो शेड्यूल्ड ट्राइब है उसके लिए भी एक post है और आप सैलरी आगे देख सकते हैं, सैलरी आपके सामने है। आगे रेवेन्यू में बात करें तो इसमें इस बार एसडीएम की कोई भी post नहीं है, आप तहसीलदार बन सकते हैं अगर आपका रैंक अच्छा आता है तो। तो इसमें एक post है और ये जो है अनरिजर्व्ड में है दोस्तों। तो बोलने का मतलब है इस बार पोस्टों का जो कोटा है या पोस्टों की जो संख्या वो काफ़ी कम है। तो अनरिजर्व्ड जो है वो आपको देख मैं देखने को मिलेगी, ये जो post वो है एक ही post है और साथ में ये बैकलॉग में भरी जाएगी दोस्तों, अनरिजर्व्ड और साथ में सर्विस मैन ऑफ एचपी और फिर वो भी क्या होगी बैकलॉग की है। तो यहाँ मीन जनरल वाले जनरल वाले यहाँ भी जो मीन जनरल कैटेगरी के हैं वो यहाँ भी क्या है मारे गए हैं क्योंकि एक्स सर्विसमैन का कोटा सबके पास नहीं होता और सैलरी आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट वन जो है जो हमारा कोऑपरेशन डिपार्टमेंट है उसमें असिस्टेंट रजिस्ट्रार की दो पोस्टें हैं और जो ये पोस्टें हैं दोनों की दोनों अनरिजर्व में है और सैलरी आप यहाँ पर देख सकते हैं।
दोस्तों आगे जो है एलिजिबिलिटी क्या है, एलिजिबिलिटी मैं बता बता चुका हूँ आपको, पर फिर भी आप एलिजिबिलिटी देख सकते हैं कि जो कैंडिडेट है सिटीजन होना चाहिए और एजुकेशन क्वालिफिकेशन मैं बता चुका हूँ बैचलर डिग्री होनी चाहिए ये इस एग्ज़ाम के लिए। और दूसरी बात क्या है कि बैचलर डिग्री होने के साथ साथ ही एमबीबीएस जो है वो भी इस मतलब जो बैचलर डिग्री तो होनी चाहिए, उसके बाद जो हायर एग्ज़ाम मतलब हायर एजुकेशन ली है जिन पर्सन ने वो भी इस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और साथ में एज लिमिट क्या है, एज लिमिट इस एग्ज़ाम के लिए क्या होती है कि अगर आप 21 साल के हैं तो आप इस एग्ज़ाम को भर सकते हैं। और जो कब तक भर सकते हैं तो 35 साल की जो उम्र है आपकी उस वक्त तक आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, उसके बाद आप इस एग्ज़ाम को नहीं दे सकते हैं। पर दोस्तों ध्यान रखना, अगर आप जॉब में जाते हैं, कोई जॉब करते हैं तो उसके बाद आपको एज रिलैक्सेशन देखने को मिलता है। और ये बात कर रहा हूँ मैं जो आपकी क्या बोलते हैं जर्नल की बात। और आगे क्या है कि जो कैटेगरी है, कैटेगरी वाइज क्या होती है एज रिलैक्सेशन मिलती है। आप यहाँ इसको पढ़ सकते हैं, ये रूल दिया हुआ है कि मतलब कितनी रिलैक्सेशन मिलेगी जो कैटेगरी है, कैटेगरी वाइज जो मतलब एस सी एस टी है या फिर आपके जो ओ बी सी है हिमाचल प्रदेश के जो, उनको भी कैटेगरी वाइज जो है एज रिलैक्सेशन मिलती है। मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। दोबारा से मैं ये कहना चाहता हूं कि दोस्तों ये पेंडेमिक का टाइम है, तो please wear mask, sanitize your hands properly and make two गज डिस्टेंस। अपना ध्यान रखिए और अपने परिवार का ध्यान रखिए। धन्यवाद।